नमस्कार व्यूअर्स, sindoor ki keemat Season 2 में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब मेनका के सामने राणा की सच्चाई जैसे आती है कि अब पाँच साल का बच्चा बन चुका है, तो वहां पर मेनका बहुत ज़्यादा गुस्से में हो जाती है और बोल रही होती है कि अब हम एक बच्चे को कैसे पालेंगे, हम बच्चे के साथ शादी कैसे कर सकते हैं, तो वहाँ से चली जाती है। राणा पूरी तरह टूट जाता है, लेकिन वहाँ पर मीठी उसका हौसला बढ़ाती है, बोल रही होती है कि ऐसे नहीं टूटते हैं, हम आपके साथ हैं ना। तो राणा बोलने लग जाता है कि वादा करो तुम कभी भी मेनका की तरह मुझे छोड़कर नहीं जाओगी और ना ही मुझे डांटोगी। तो यहाँ पर अब जो मेनका के पापा होते हैं उनके दिमाग में एक आइडिया आता है, सोच रहे होते हैं कि यही सही मौका है। राणा भी मेनका से बहुत ज़्यादा प्यार करता है, सिर्फ मेनका ही उसे याद है, क्यों ना मेनका को घर के अंदर भेज दिया जाए और इस परिवार से बदला लिया जाए। तो देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि क्या मेनका बदला लेने के लिए परिवार के साथ करेगी, कोई बड़ा खेल रचेगी, क्या करेगी घर के अंदर एंट्री राणा की पत्नी के रूप में, क्या यहाँ पर राणा के करीब आने की करेगी मेनका कोशिश, जहाँ पर अब मीठी का होने वाला बहुत बुरा हाल, लेकिन मीठी नहीं मानेगी हार, जहाँ पर मेनका का असली चेहरा एक तरफ तो परिवार के सामने लेकर आएगी और राणा को भी मेनका से दूर रखने की करेगी पूरी कोशिश। तो क्या आपकी बार मीठी मेनका से बचा पाएगी अपने परिवार और राणा को?